नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करने वाले हैं आज का पंचांग 24 मई 2020 रविवार के बारे में आज के पंचांग की संपूर्ण जानकारी आज की दिधिवार नक्षत्र सहीत शुब अशुब समाई तदा आज का च दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन भी दबा ले ताकि आपको ऐसे ही वीडियो हमेशा अपने मोबाइल प्रप्राप्ट होते रहे हैं आई ये बात करेंगे आज की दिधी की आज की दिधी है द्वितियाती थी जो की एक एम तक मई 25 तक रहे तरी तक रहेगा उसके पश्चात अगला नक्षत्र होगा बात करें आज का योग की तो आज का योग है सुकर्मा योग जो की 6 बच करके 26 एम तक रहेगा उसके पश्चात जो है अगला योग होगा बात करें आज की करण की तो आज का करण है बालव करन जो की 12 बच करके 42 पेम तक होगा उसके वश्षाद अगला करन होने बाला है बात करें आज के सुर्य것도 के तो आज वधाय होगा पॉच बच करके 26 एंपर साथ ही अगर सुर्यास्त के बात करें तो आज का सुर्य श्रयास्त होगा श्राम को 誌ना को साथ बच करके 10 पेम पर आईए बात कर लेती हैं चंदरोदय के बारे में आज का चंदरोदय होगा 6 बच करके 32 एम पर और अगर बात करें चंदरास्त की तो आज का चंदरास्त जो है 8 बच करके 46 पीम पर होने वाला है आईए अब बात करेंगे आज के शुब समय के बारे में आज का शुब समय आज का विजीत मोर्थ 11 बचकर के 51 एम से 12 बचकर के 46 पीम तक होगा साथ ही इस मोर्थ में आप शुबकार्य अपने आप कर सकते हैं संपन इसके अलावा अमरत काल आज 8 बचकर के 53 पीम से 10 बचकर के 35 पीम तक रहेगा तो इसके मत भी आप अपने शुबकार्य आज आप कर सकते हैं हाई आप बात करेंगे आज दो योग बने हुए हैं विपुशकर योग जो के 5 बचकर के 26 एम से 1 एम माई 25 तक रहेगा और उसके पश्चात विजे मोर्थ जो है 2.36 पीम से 33 पीम तक रहने वाला है आज के अशुब समय के बारे में बात करेंगे आज का अशुब समय आज का रहो काल 5 बचकर के 27 पीम से 17 पीम तक होगा तथा येम गंड 12 बचकर के 18 पीम से 2 बचकर के 1 पीम तक होने वाला है आईए अब बात करेंगे आज के दिशाशूल के बारे में हाई अब बात करेंगे आज के चुकुडिया शुब मुझत के बारे में तो आज लाब जो के उन्मति प्रदान करने वाला है आड़ बच करके बावानेम से दस बच करके पैदी सहमत करेंगा सुबह साड़े सुबह लगबग नो बजे से तो साड़े दस बजे तक इसमें बद्ध में आज चोकुडिया के इसाब से कारिक कर सकते हैं तता अमुरुद जो के सर्वुत्तम होता है साड़े दस बजे से बारे बच करके तारब प्यमत होगा इसके मद्ध भी आप सर्व कारिया सिद्ध कर सकते हैं हई अब बात करेंगे आज के शुब चोगडिया के बारे में जो की बहुत उत्तम होता है दो बच करके एक पीम से तीन बच करके शुब आलेस पीम तक रहने वाज है आज तो इसमें भी आप अपने जो दिदने भी शुकार है को आप कर सकते हैं आज के बुट त्योहर के बारे में आज के बुट वुरत हो अज बगवान चंद्रमा के दर्शन हो तो केसा रहा ये वीडियो मुझे कमेंट के मायद्यम से जरुर बताइएगा और साथ ही वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को भी लाइक कर दें और हमारा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का बटन दबाकर के चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों के साथ मैं फेस्बूक वोट्स अपके मादे हमसे शेर करना बिल्कुल भी न भूले धन्यवाद मित्रों जै हिंद जै भारत